नमस्ते दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल इजी लाइवे शिखा में तिल चौत, सकट चौत, संकट हरा चौत या तिल कुटा चौत की आप सभी को बहुत-बहुत शुपकामना है जैश्री गणेश दोस्तों हाथ में तिल और पुष्प लेकर आपको बैठना है कथा सुनने के लिए अगर आपके पास कोई कथा सुनने वाला भी बैठा है तो उनकी हाथ में भी तिल और पुष्प दे दें और जो भी कथा सुनने बैठे हैं वो बीच-वीच में हुंकारे माग कृष्ण गणेश शतूर्थी व्रत कथा ये कथा है रिशी शर्मा नामक ब्रहमन की पार्वती जी ने पूछा हे वत्स माग महिने में किस गणेश की पूजा करनी चाहिए तथा इनका क्या नाम है उस दिन पूजन में किस वस्तु का नैवेद्य अर्पित करना इसे आप सविस्तार बतलाने की कृपा करें गणेश जी ने कहा हे माता माग में भाल चंद्र नामक गणेश जी की पूजा करनी चाहिए इनका पूजन शोडश्वप्चार विधी से करना चाहिए हे माता इस दिन तिल के दस लड़ू बना लें पांच लड़ू देवता को चड़ावें और शेश-पांच ब्रहामन को दान देदेवें ब्रहामन की पूजा भक्ति पूर्वा करके उन्हें दक्षणा देने के बाद उन पांच लड़ू को उन्हें प्रदान कर दें हे देवी तिल के दस लड़ू का स्वयम आहर करें इस संबंध में मैं आपको हे देवी उनके शासनकाल में अधर्म नाम की कोई वस्तु नहीं थी। उनके राज में कोई अपाहिच, दरिद्र या दुखी नहीं था। सभी लोग आधी व्याधी से रहित एवं दीरगायू होते थे। उनके राज में एक रिशी शर्मा नामक तपस्वी ब्रहामण रहते थे। एक पुत्र की प्राप्ती होने के बाद ही वे स्वर्गवासी हुए। पुत्र का भरन पोशन उनकी पत्नी करने लगी। वह विद्वा ब्रहामणी भिक्षाटन के द्वारा अपना और अपने पुत्र का भरन पोशन करती थी। के लिए बाहर चला गया। तब एक नर्पिशाच कुमार ने उस बालक को जबरन पकड़कर अपने आवा में छोड़कर मिट्टी के बरतनों को पकाने के लिए उसमें आग लका दी। इधर उसकी माता अपने बच्चे को ढूनने लगी। उसे ना पाकर वह बड़ी व्याकुल हुई। वह ब्रामणी विलाप करती हुई गणेश जी से प्रार्थना करने लगी कि हे गणेश जी, हे विशाल शरीर वाले, हे सूर नारायन की लाली के सद्रश कान्ती काली, हे सुन्दर जटा समुह को धारन करने वाले, आप इस दुखनी की रक्षा कीजिए। हे गजानन, हे चार भुजादारी, हे मस्तक में चंद्रमा को धारन करने वाले, हे विनायक, हे अनाथों के नाथ, हे वरदायक, मैं पुत्र वयोग में व्यथित हूँ, आप मेरी रक्षा कीजिए। वह ब्रामणी इसी प्रकार आधी रात तक विलाब करती रही, प्राताहकाल होने पर कुमार अपने पके हुए बर्तनों को देखने के लिए आया, तब उसने आवा खुल के देखा, तब उसने जांग भर पानी जमा हुआ पाया, और इससे भी अधिक आश्चर उसे तब हु कि उसमें बैठे हुए एक खेलते हुए बालक को देखा, ऐसी अध्भुत घटना देखकर वह भैवश कांपने लगा, और इस बात की सूचना उसने राज दरबार में दी, उसने राज्यसभा में अपने कुकृत्य का वर्णन किया, कुमार ने कहा, महा बाहु, हे प्रजु कि लिए आवा लगाया, परन्तु मेरे बरतन कभी भी नहीं पके, और सदयव कच्चे ही रह गए, तब मैंने भैवीत होकर एक तांतरिक से इसका कारण पूछा, उसने कहा कि चुप चाप, किसी लड़के की तुम बली चड़ा दो, तुम्हारा आवा पक जाएगा, मैंने सो मैंने अपनी पत्नी से परामर्श किया, कि रिशी शर्मा ब्रामर मृत हो गए हैं, उनकी विद्वा पत्नी भीक मांग कर अपना गुजारा करती है, अरी वह लड़के को लेकर क्या करेगी, मैं यदि उसके पुत्र की बली दे दूँ, तो मेरे बरतन पक जाएगे, मैं इस जगन्य कर्म को करके, रात मैं निश्चिंत होकर सो गया, प्रातह जब मैंने आवा खुल कर देखा, तो क्या देखता हूं, कि उस लड़के को में जिस सिती में बैठा कर गया था, वह उसी तरह निर्भय भाव से बैठा है, और उसमें जांग भर पानी भरा हुआ है, इस भ बालक को प्रसनता पूर्वक खेलते देखकर मंतरी से राजा ने कहा कि यह क्या बात है, यह किसका रड़का है, इस बात का पता लगाओ, इस आवे में जांग भर जल कहां से आया, इसमें कमल के फूल कहां से खिल गए, इस दरिद्र कुमार के आवे में वैदूर्य मनी के सम हरी हरी दूप कहां से उगाई, बालक को ना तो आख के जलन हुई और ना ही इसे भूख प्यास लगी, यह आवे में वैसा ही खेल रहा है, मानो अपने घर में खेल रहा हो, राजा इस तरह की बात कह ही रहे थे, कि वह ब्रहामणी वहां बिलखती हुई आपहुची, वह कु आपती हुई राजा के सामने बैठ गई, राजा हरिशंद्र ने पूछा, हे ब्रहामणी, इस बालक के न जलने का क्या कारण है, क्या तु कोई जादू जानती है, अत्वा तुने कोई धर्माचरन किया है, जिसके कारण बच्चे को आँच तक ना आई, राजा की बात सुन संकट नाशक गणेश रतूर्थी का व्रत करती हूं, उसी व्रत के प्रभाव से मेरा पुत्र जीता जाकता बच गया, ब्रहामणी की बात सुनकर राजा ने कहा कि मेरे राजी की संपूर्ण जनता, इस संकट नाशक गणेश रतूर्थी का व्रत करे, इसमें मेरी पूर्ण सम्मती है राजा ने उसकी परिक्रमा करते हुए कहा कि हे पति व्रते तूधन्य हैं राजा ने संपून नगरवासियों को गणेश जी का व्रत करने का आदेश दिया इस आश्चर्य जन घटना के कारण सभी लोग उस दिन से प्रतेक मास की गणेश अतुर्थी का व्रत करने लगे इस व्रत के प्रभाव से ब्रह्मणी ने अपने पुत्र के जीवन को पुनह पाया था इतना कहने के बाद श्री क्रश्णी ने कहा कि हे युद्धिष्ठिर आप भी सर्वोत्तम व्रत को कीजिए इस व्रत के प्रभाव से आपकी सभी मनों कामनाई पूर्ण होंगी आप मित्रों पुत्रों और पौत्रों को सुख देने वाले सामराज्य को प्राप्त करेंगे हे महराज जो लोग इस व्रत को करेंगे उन्हें पूर्ण सफलता मिलेगी भगवान कृष्णी की बात से युद्धिष्चिर बहुत प्रसन्न हुए और माग कृष्णी गणेश चतुर्थी का वरत करके निश्कंटक राज्य भोगने लगे दोस्तों कथा यहीं समाप्त होती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसको लाइक शेर जरूर कीजेगा और ऐसे ही और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लिजे झाल